नमस्कार दोस्तों वेदिक मैतमेटिक्स के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको मंटिप्लिकेशन की एक बहुती सांदार ट्रिक बताने वाला हूँ ये ट्रिक सिर्फ तभी काम करती है जब हमारा नमबर 10 की पाबर के पास हो जैसे माल लीजिए हमें 96 को 98 से मंटिप्लाइ करना है तो हमने देखा कि 96 और 98 दोनों ही 100 के पास है राइट? 96 जो है वो 100 से 4 कम है और 98 जो है वो 100 से 2 कम है राइट? आप ध्यान से देख लिए अगर हम 96 में से 2 को माइनस कर दें तो 94 आएगा और अगर हम 98 में से 4 को माइनस कर दें तो भी 94 ही आएगा और इसी लिए हम 94 को यहाँ पर लिख देंगे अब आप ये बताइए कि 2 को 4 से मंटिप्लाइ करने पर कितना आता है 8 आता है तो हम यहाँ पर 8 को लिख देंगे लेकिन ऐसे नहीं याद कीजिए ये दोनों नमबर्स 100 के पास थे और 100 में तो 2 0 होते हैं तो हम केबल 8 को यहाँ पर नहीं लिख सकते हम 8 के पहले यहाँ पर एक 0 लगा देंगे ताकि यहाँ पर 2 डिजिट्स बन जाए बस अब हम इन दोनों नमबर्स को आपस में मिला देंगे और हमारा आंसर बनेगा 9408 चलिए एक और एक और एक्जामपल ले लेते हैं मा लीजिए हमें 9996 और 9993 का आपस में मैंटिप्लिकेशन करना है तो आप समझी चुके होंगे यह दोनों नमबर्स 10,000 के पास हैं 9996 10,000 से 4 कम है और 9993 10,000 से 7 कम है राइट? आप चाहें 9996 को 7 से माइनस कर लीजिए या फिर 9993 को 4 से माइनस कर लीजिए आपका आंसर 9989 ही आएगा राइट? अब इसके बाद हमें 7 और 4 को आपस में मंटिप्लाय कर देना है तो आएगा 28 लेकिन 10,000 में 4 0 होते हैं इसी लिए हम 2 0 इसके आंगे लगा देंगे तो यह बन जाएगा 0028 बस अब हमें इन दोनों नमबर्स को आपस में मिला देना है तो हमारा आंसर बनेगा 9989-0028 Amazing! Isn't it? मैं आपको कुछ questions दे रहा हूँ जिनका आंसर आप इसी trick का यूज़ करके निकालेंगे और हमें comment section में अपना आंसर जरूर बताएंगे अब वीडियो खत्म करने से पहले मैं आप सबसे एक request करना चाहता हूँ मेरा एक छोटा भाई है वो भी YouTube पर वीडियो बनाता है और उसके channel का नाम है Love Fin मेरी आप सबसे ही request है कि अगर आपके पास जरा सा भी time है तो आप इस channel पर विजिट कर सकते हैं इस channel की link आपको नीचे comment box में मिल जाएगी Thank you for watching कर दो आपके पास जरा सकते हैं